हेलो फ्रेंट्स में नीरु जिंदल शिरी अरी क्रोचे नीटिंग चैनल की तरफ से अपने चैनल पर आप सब बहना कर स्वागत करती हूं देखिए आज मैं ये आपके लिए दो और तीन नंबर के लड़ो गोपाल जी की बहुती सुन्दत ड्रेस लेकर आई हूं देखिए इ कि जाना भी बहुत असान है और मैंने इस लीडियो के अंदर स्टैफ ए स्टैफ आपको जिकाए है ने भी जेनल गुंदान को सुस्क्राइब नहीं किया जून lol चैनल को subscribe कर लें और मेरा एक चैनल मेंने नया और रड़े किया है शिरी हरी creation के नाम से प्लीज आप सबसे request है कि जिनों ने यह channel मेरा subscribe कर रखाया तो मेरा दूसरे चैनल को भी आप subscribe करें शिरी हरी creation को जैसे आपने इस channel को इतना प्यार दिया आप उस channel को भी देंगे मैं उसमें अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगी आपके लिए अच्छी वीडियो डालने की चलिए इस रैस को बनाना स्टार्ट करते हैं आप इसको हर साइज में बना सकते हैं प्लीज वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा तो फिर उसके बीच मिच में मैं सभी साइज इसका आपको बठाती रहती हूं चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं देखिए तीन नंबर की चोली बनाएंगे इसके लिए देखिए सबसे पहले आपने जैसे मेरी चैनल पर आल्रेडी अपलोड है फिर भी देखिए दो चार छे आठ दस बारा चोदा सूला और अठ देखिए मैंने अठारा डबल करोश्या फर्स रांड में बनाए है और उसके बाद फास्ट वाली जो हमारी डबल करोश्या इसके आप बनाया है और 16 के उपर दो दो बार बनाए हGS देखिए फर फिर थर्ड रांड पर हमने क्या किया है एक चैन पर एक डबल क्रोशिया हर थर्ड चैन के उपर दो दो डबल क्रोशिया बनाया देखिए हर थर्ड चैन के उपर इस तरह से देखिए हमारे पास 45 डबल क्रोशिया हो गई है देखिए अब हम इसको डिवाइड करेंगे दो नमबर और तीन नमबर के लिए देखे इसको हमने सबसे पहले दो, तीन, चार, और पाँच, छे, देखे छे डबल करोशिया हमने ले लिया हैं, छे डबल करोशिया लेकर, हमने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस डबल करोशिया हमने चोड़ देने बाजू के लिए, देखे उसके बाद हमारे पास टोटल पंतालिस हैं, देखे छे यहाँ पे हो गए, छे यहाँ पे, छे और छे बारा, दस दस बाजू के लिए चोड़ें लेंगे, 20, 12 और 20, 32 हमारे पास पंतालिस हैं, बाकी के हम 13 डबल करोशिया यहाँ पे सेट पीच में बना देंगे, यह बैक पोर्शन के हम 13 डबल करोशिया ले लेंगे, दो, चार, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, और तेरा, देखे तेरा डबल करोशिया हमने, यह पीच्छे के पास पीच्छे के लिए बनाई, चोली कि अब हमने दस फिर चोड़ देंगे, बाजू के लिए, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, उसके बाद फिर से हमने यहां पे छे डबल करोशिया फ्रंट साइड के दूसरी साइड के बनाने हैं, चोली की, देखे इसके बाद हमने, अब हमने देखे इसके उपर हमारे पास जितने भी यहां पे डबल करोशिय हैं, एक राउंड सभी के उपर सेम लगाना है, एक के उपर एक, देखे इस तरह से हमारे यह दो और तीन नंबर के लड़ो गोपाल जी की चोली बन कर तियार हो गई है, देखे अब हमने क्या करन है, इसको यहां पे अटेच करेंगे, यहां पे, जो हमारा फस्ट वाली डबल करोशिय है, उसके उपर वाली जो थर्ड की चैन है, तिरह से हमने इसको अटेच के लगना है, अब हमने क्या करना है, एक, दो, तीन, तीन चैन बनाएंगे, देखे उसके बाद जो नेक्स्ट चैन है, हम उसके उपर, नेक्स्ट चैन के उपर, देखे यहीं पे हमने तीन चैन बनाई है, दो चैन हम और ले लेंगे, और इसी चैन की अंदर हमने एक डबल करोशिय और बनाना है, देखे इस तरह से, फिर हमने नेक्स्ट वाली जो हमा पिर उससे नेक्स्ट वाली चैन पर हमने एक डबल करोशिया बनाना है और दो चैन डालनी है और फिर उसी के अंदर हमने एक डबल करोशिया और बनाना है देखिए इस तरह से हमने वर्क करना है देखिए नेक्स्ट के उपर हमने एक डबल करोशिया बनाना है और उससे नेक्स्ट के उपर दो बनाएंगे और बीच में दो चैन डालनी है एक के एक चैन के उपर हमने एक डबल करोशिया एक चैन पर दो डबल करोशिया और बीच में दो दो चैन इस तरह से हमने इस राउं पूरा हो गया है और हमने यहां पर पांच चैन लगाई थी ठर्ड वाली चैन के अंदर हम इसको इस तरह से बंद कर देंगी इस तरह से हमारा यह पूरा राउंड कंप्लीट हो गया अब हमने देखिए इसको यहीं से स्टार्ट करेंगे देखे एक चैन डालकर हम इसको यहां फ्रंट से फ्रंट पोस्ट बनाना है हमने इस तरह से बनाएंगे इसको इस तरह से अब देखे हमने यहां पे जो चैन बनाई थी इसके अंदर आएंगे फ्रंट पोस्ट आगे बनाने हमने जो हमने दो की चैन बनाई थी वहाँ पे हमने इसको ले कर जाना स्टिच को अब हमने देखे यहां पे दो दिखेंगे अवट हमने यहां पर दोडबल करोशे बनाए फिर दो चैन बनाई और फिर उसी जगा पर हमने दो डबल करोश्या और बनानी हैं कि इस तरह से फिर हमने जो हमारा यह तीन डबल करोश्या दिकाई दे रहे हैं प्रण्ट पोस्ट बनाना है पर दिखिए हमारा यह दो चैन वाला ऑगया इसके अंदर हमने सबसे पहले दो डबल करोशे करने हैं फिर से दो चैन डालनी है और फिर इसी के अंदर दुबारा सभगे में दोडबल कि डालने हैं कि इस तरह से देखे ये हमारे कि इस दो के अंदर तो हमने वर्क कर दिया और यह हमारा सेंटर वाला है जो देवल क्रोशिया देखे इसको फ्रॉंट पोस्ट बनाने के लिए क्रोशिय को यहां से डालने गे और फ्रण्ट से से यह चार करोशिय से इसरह से हमने इस में इसको एन को कंप्मबीट करना है कि हमारा यहां पे राउंड कंप्लीट न करी जो हम्ने यहां पर में दो डबल करोशिया बनाए उसके उपर जाकर हमने इसको अठेच करने इस तरह अब हमने क्या करना है इसको यहां पर जाना है स्लिम स्टिच करते हुए यह वाले सेंटर में अब यहां से फिर से हमने एक दो तीन लेके सेम राउंड लगाना है हमने अभी इसको कोई भी बढ़ाना नहीं है लेके दो डबल करोशिया बनाई दो चैन फिर से दो डबल करोशिया है एगे ही यह थर्ड राउंड और फ्रण पोस्टके उपर हमने फ्रेंट पोस्ट यह वाला है इस हमने इस तरह राउंड को हमने इसी तरह क्प्लीट करना लेके आगे नेक्स्ट यहां पे हमने दो चैन बनाई है यहां पर उसी तरह से जैसे हमने पहले लगाए है around सब्सक्राइब लगाना है इस तरह जैसे यह round complete हो कैंज को हम यहाँ पर टैज करेंगे थे ऑ वाली आटैज करेंगे थो कि अब इसको यहां पर आना है अब हमने यहां पर फिर से तीन चैन बनानी है देखिए पहले हमारे पास यहां चार बनाते थे अब हमने देखिए दो तीन तीन चैन बनाकर फिर से यहीं पर तीन बनाएंगे अब हम चार से यहां पर छे डबल करोशिया कर देंगे इस तरह से हमने इस राउंड को कंप्लीट करना है इस तरह से, थे छार से हमने ये च्छे करना है और ये हमारे फ्रेंट पोस्ट, इसको ऐसे ही बनाना है देखेंज यहां पर, एक, दो, तीन, तीन डबल के बनाएंगे, दो चैन डालनी है, फिर यहीं पर, फिर से हमने तीन डबल के रोशिय डालनी है है दो और उसित्तरह से हमने और नेग्स राउंड को कम्प्लीट करने और ने6 भी सेही दालना है कि अब हमने इसके दिधिस करनी है इसके लिए सबसे ड़िपल करोउसिया असलिए हम अब हमने क्या करना है देखिए इसको बैक से बनाना है जो हमारे पास ये एक बनाया था इसके जो हमारे पास पीन डबल क्रोशिय है देखिए बैक पोस्ट बनाने के लिए हमने क्या करना होता है क्रोशिय को पीछे से डाल कर इसको दबाते हैं पीछे ही निकालना है इस तरह स बनाना डबल क्रोशिय हमने इस तरह से क्रोशिय को यहां से डालेंगे इस स्टिच को दबाते हुए पीछे की तरफ निकाल लेंगे इस तरह से हमने यह तीनों बनाने हैं तीन बैक पोस्ट बन गए अब देखे हमारे पास तीन चैन डाली थी हमने यहां पर हमने सबसे पहले तीन डबल क्रोशिय डालने हैं दो तीन डबल क्रोशिय डालकर दो तीन चार चार चैन डालेंगे देखे फिर हमने दो डबल क्रोशि चोड़कर उसके बीच में डालना है हमने सेंटर में और यह परला बनाना है हाफ क्रोशिया से सिंगल क्रोशिया से बनाएंगे फिर यहीं पर हमने एक डबल क्रोशिया डालना है अब देखिए हमारे पास यह तीन डबल क्रोशिया है इसको फिर से हमने बैक पुस्ट बनाना ह कि पीछे से क्रोशिय दबाया, स्टिच को दबाते हैं, पीछे ही निकालना है, और देखे इस तरह से स्टिच निकालनेंगे, तीन से दो, दो से एक, इस तरह से क्रोशिय को डालेंगे, और इसको दबाकर पीछे ले जाएंगे, इस तरह से हमारी यह बीडिंग करनी है हमने अब देखिए हमारी बास जो यह फ्रंट पोस्ट है इसको फ्रंट पोस्ट ही बनाना है बट हाफ क्रोशिय आप फिर से हमने देखिए इसको यहां इस होल में से क्रोशिय होकर डालेंगे यह पहले स्टिच को हमने दबाना है इस त इसको ग्रोशियों को डालकर इसको दबाकर पीछे की तरफ निकालना ग्रोशिया अब तीन डबल करोशिया बनाएंगे पहले एक तीन चार चैन बनाएंगे चार चैन बनाकर देखिए एक दो दो डबल करोशिया चोड़कर थर्ड वाले के बीच में हमने ग्रोशिया को डालकर सिंगल ग्रोशिया कर दीना है दीके जो जे टीन डबल करोशिया तो दो को चोड़कर यहां पर बन जाता है तो एक नेक्स्ट ओर बनाएंगे तो चार के सेंटर में हो जाता है यह चार के सेंटर में घुग दो इधिर तो इधर है अभाने यहां पी फिर्षी बैक पुस्ट बनाना है इस तरह से देखिए हमने इस राउंड को कंप्लीट करना है यहां भी हाफ बनाना है फ्रंट पुस्ट तो इस तरह से हमने यह क्रोशे की इसे ड्रेस्ट की वीडिंग करनी है लांस्ट राउंड है यह हमारा उसके बाद यह कैसे डे बने बताओंगे मैं आपको देखिए इस तोहीं से यांड कम्प्लीट हो गया है देखिक अब हमने जो यह design बनाया है मैंने इसको हमने देखे कैसे बनाना है देखे इसके लिए हमने क्या करना है जो हमने यह सारी लाइने बनाई है हमने देखे इस लाइनों में से हमने इसको यह वाला जो हमारा point है यह इसको छोड़ देंगे और यहां पर यहां पर हमने चार डबल करोशिया बनाई है इसके यहां सेंट्र में से इसको उठाना है इस तरह customer से उठाकर यहां आप पिसिंगल करोशिया करेंगी क्लेव करेंगे तोड़ा पर इदर उदर कर देंगे फिर हमने यहां पर 15 दो तीन डबल करोशिया बनाने हैं चार और पांच तेके पांच डबल करोशिया बनाकर हमने इसको यहीं पर सिंगल करोशिया से बंद कर देना है इस तरह से सिंगल करोशिया से बंद करके इसको हम कट कर देंगे इस तरह से हमारा यह बन कर आ जाएगा हमने एक एक छोड़ कर बनाना है देखिए इसको हमने जब बनाएंगे तो हमने इसको count करके बनाना है देखिए एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नो, आरा, बारा देखिए हमारे यह जोड़े में आने चाहिए अगर यह मतलब 11 आएंगे तो हम इसको एक एक छोड़ कर नहीं बना सकेंगे इसलिए हमने इसको जब यहां से starting करेंगे तो आपको उसी साफ से जैसे आपकी चोल कर लिए उसे साफ से आप इसको रजेस्ट कर लेना देखिए इसको हर साइज में बना सकते हैं देखिए यह मैंने दो और तीन नंबर के लेटो को पाल के लिए बनाई है अगर हम चार नंबर की चोली बनाएंगे देखिए चार नंबर पांच नंबर की हमारे पास यहां पर तो इसे साफ से महारा राउंड भी बड़ा बन जाएगा देखिए अगर आप जब हमारे पास डबल क्रोशे ज़ाधा होंगे तो हमारा ये गेरा भी बड़ा बनेगा आप अगर चार नंबर के लिए शौट में बनाना चाहते हो तो इतना बनाना तो इतना बना लीजिए अग और जो आपका zero की चोली का साइज होगा अपने ये वाले भी उसी इसाब से बनेगे इस तरह से देखिए आप इसाब लगाते हूँ ए अपने बड़ी चोटी डास बना सकती है चलिए अब हम इसको बनाना सिकाती हूं मैं देखिए इसको बनाने के लिए हमने सबसे पहले क्या करना है देखे एक Colour एक हमने ही इक कlor से बनाना दूसरा हम दूसरे कलर से बनाएंगे देखे मायने यह ऑर इंज कलर बनाएं अब यहां पे बनाएंगे दीकिंज सबसे पहले हमने होसे क्रोशीक के डालना और ठ्रेड को टेच करना है त्रेड को टैच करेंगे सिंगल करोशे से इस तरह से अब हमने एक दो तीन चार चार चैन बनाने के बाद हमने इस साइड आ जाए ना इसके यहां पर हमने सिंगल करोशे करें इधर से करोशे को डालेंगे इस तरह से यह हमारा सिंगल करोशिय बन गए आप हम इसको टर्न गरेंगे एक दो तीन तीन चैन बनाकर हमने यहाँ पर डबल करोशिय बनाने हैं दो हमने जो देखिए यह चैन बनकर आगई इसके अंदर बनाने हैं हमेरा 3 की चैन से डबल करोशिय होगा हैं दो तीन है है चार दीए चार डबल करोशिय बनाएंगे हम एक और बना लेंगे पांच पांच डबल करोशिय बनाने के बाद हमने एक दो पीजार की पांच तेट दबल करोशिया बनाने के बाद हम 4 चैन लेंगे तो हम देखे 4 छोड़ देंगे दर से 1, 2, 3, 4, 4 छोड़ कर जो हमारा ये पांच वी इसके अंदर होल में से डालना है हमने इसको देखी यह हमारे 4 इस साइड हो गया तो हम 3 और बनाएंगे डबल करोशिया टोटल हमारे 8 डब करोशिया होने के बाद इसको हम टर्न कर लेंगे इस साइड कि अब हमने क्या करना है कि टर्न करकर हमारे पास जो नीचे ये डबल करोशिया है ये वाला इसके नीचे देखी मैं आपको निकाल के बताऊंगी ये वाली जो लाइन आ रही है इसका ये वाला डबल करोशिया इ इस तरह से पकड़ लेंगे देखिए इसके साथ जो यह जा रहा है इसको इसके अंदर हमने वर्क करना है पांच वार डबल करोशिया इस डबल करोशिया के अंदर एक, दो, तरह से हमने इसको, ये धागे हम बाद में अंदर करेंगे, इस तरह से ये डिजाइन हमारा बन कर आगे है, देखिए इस धागे को हमने पीछे निकाल देना है, यहां से, बाद में इसको हम पीछे शट कर देंगे, जो ये वाला थ्रेड है, इसको भी देखिए हमने, यहां से डालते हुए, पीछे ले जाएंगे, और पीछे बैक पे निकाल देगे, इस तरह से, इस तरह से हमारे बास बन कर आजाएगा, देखिए यह बहुत ही सुन्दर लगता है, जब बन जाएगे सारे, हमने एक ग्रीन दिखी ही, यह आपके चोइस है, यह आपनी एक कलर की बीडिंग कर दी है तो आप एक कलर की यह बना सकती है, चाहिए आप इस तरह से एक दुसरे कलर का, एक दुसरे कलर का डेजाइन बना सकती है, चलिए हम इसको भी कम्प्लीट कर लेते हैं, देखिए इस तरह ये लटो भपाल जी की ड्रेस बनकर त्यार हो गई है देखिए ये बहुत ही सुन्दर डिजाइन बनकर आया है कि इस तरह से आप अपनी मर्जी से जो भी आपको कलर अच्छा लगे बना सकते हैं किसी भी कड्रास्ट कलर से चलिए इसकी कैप बनाना बताऊंगी देखिए अब हम इसकी कैप बनाएंगे उसके लिए मैंने दो और तीन नमबर के लिए मैंने बाइस चैन ले ली हैं हमारे बाद जितने भी स्टीच चे आप सभी के उपर हमने सिंगल क्रोश्य करना है बाई उपर हमारे 22 हाफ स्वारी सिंगल ने हाफ डबल क्रोश्य करेंगे हम देखिए हमारे पास है यह 23 डबल क्रोश्य हो गए थे सोरी 23 डबल क्रोश्य के उपर हमने 23 चैन ली सबसे पहले हमने 23 चैन लेने के बाद देखिए हमने 11 हाफ डबल क्रोश्य बना दी है ग्यारा के बाद 11 इधर रहा जाएंगे हमारे 11 और 11 बाईस जो हमारी यह सेंटर की चैन है देखिए इसके उपर हमने हाफ डबल क्रोश्य बनाएंगे एक सॉरी डबल क्रोश्य दो दो फिर हमने इसके अंदर दो चैन बनानी है फिर से इसी की अंदर हम दो डबल क्रोश्य बनाने हैं हमने एक दो दिखिए एंदुबारा से बता देखती उन टोटल हमारे पास तेज़ चैन थी हमने तेज़ चैन की उपर हमने दिखिए ग्यारा हाफ डबल क्रोशिय इदर, ग्यारा हाफ डबल क्रोशिय इदर, ग्यारा और ग्यारा बाइस, जो हमारी तेश्वी सेंटर की चैन है, ग्यारा के बाद बार्मी चैन है, बार्मी चैन की अंदर हमने दो डबल क्रोशिया, दो चैन, दो डबल क्रोशिया, अब हमारे पा अजब वोरा कि अब हमने दो चैन डालकर इसको टर्न करेंगी दिखें सबसे पहले तो हमने जो हमारी पास जी ग्यारा है तो ग्यारा के उपर ही हमने हाफ डबल करोशिया बना लेने हैं दिखिए अगर आप बड़े साइस का बना रहे हैं तो आप अपने लड़ो गोपाल जी का सिर नाप ले उसी साफ से आप चैन डालकर नाप लें और काउंट कर लें देखिए एक चैन हमारे पास एक्स्ट्रा होना चाहिए मालों आपके पास 20 आईए तो आप उसका सेंटर करेंगे तो एक अलग से डालने इस तरह से अब हमारे पास देखिए ये दो डबल करोशिया हैं इसके उपर भी हमने हाफ करोशिया ही बनाना है इस तरह से अब हमारे पास देखिए ये दो की चैन आ गई है इसके उपर हमने डबल करोशिया बनाना है एक दो फिर से चैन डालनी है और यहीं पर दुबारा हमने डबल करोशिया बनाना है अब हमने देखिए हमारे पास यहां जितने है सब को हम हाफ डबल करोशिया से राॉंड को कम्पलीट कर देंगे हैं कि इसको हमने यहां पे कट कर देना है देखिए जैसे हमने ये ग्रीन कलर की बीडिंग बनाई है तो हम इसकी भी यहां पर बीडिंग बनाएंगे देखिए हम इसकी बीडिंग के लिए हमने सिंगल क्रोशे का यूज करना है सबसे पहले हम इसको थ्राडल लगा लेती है इस तरह से इसको भी साथ ही ले ले एक दो स्टिच तक साथ लेके बाद में खाड़ देंगे दिखी हार एक चैन के उपर हमने सिंगल करोशिय बनाना है अब हमने क्या करना है इसको सूरी डबल करोशिय है इसको चोड़ कर जो हमारा यह पहले वाला स्टिच है इसमें से हमने ॥्रन्ट पोस्ट pronate बनादीना है इस तरह से अब हमने इसको यहां से बैक पॉ्सट बना देंगे जो हमारे डबल और तक्रोसियथे दो इस तरह से अब हमने दिखे जो हमारी दो की चैन आ गई है अब हम इसके अंदर दो बार हाफ डबल करोशिया बनाएंगे नहीं तो हमारा थोड़ा ज़्यादा हो क्योंकि दो नमबर की ड्रेस है अगर आपने डबल करोशिया बनाना तब भी कोई बात नहीं कि अगर बड़ी पर बना ले देखे दो और थीन तीन आफ डबल करोशिया के बाद हम इसके कि जार चैन लेकर दो हाफ डबल करोशिया को चोड़कर बीच में सेंक्र में करोशिय अक को डाले गोई परला बनाएंगे और एक हाफ डबल क्रोश्य फिर से बनाएंगे अब हमारे पास ये दो डबल क्रोश्य हैं कि करोश्य को सबसे पहले यहां से डालेंगे और इस तरह से हमने फ्रंट पोस्ट बनाकते हुए डबल क्रोश्य करना है इस तरह से बस सिर्फ दो स्टिच्च लेने हमने कि और उससे आगे वाले को हम इस तरह से फ्रंट पोस्ट बनाएंगे हाफ अब हमारे पास जितने विस्टीच बची हैं सभी पर हमने सिंगल क्रोशिय बनाना है अब इसको हमने यहां पर कट कर देना है अब हम इस तरह से जैसे हमने कैप पर बनाया है हम इसको यहां से बनाएंगे देखिए अब हमने यह डिजाइन बनाना है देखिए हम यहां से बनाएंगे इसको यहां से हमारा यह देखिए एक तो हमारा यह वाली चैन दिखाई दे रही है इसको छोड़कर जो फर्स्ट रौ व्यासे ही बनाना है कि सबसे पहले हम इसको थ्राड़ को टैच करेंगे अब इसको इसी तरह से पकड़ी रखेंगे हम अब हमने इसके अंदर पांच बार डबल करोशी बनाना एक दो थीन चार पांच कि पांच बार डबल करोशी बना कि यहां भी सिंगल करोशी इसको अटैच कर देंगे और कट कर देंगे देखिए अब हमने ग्रीन कलर से इसके बेडिंग बना दी है तो हम इस कलर से इसका यह फिलावर बना देंगे कि यहां से इसको टैच करेंगे सिंगल करोशी से कि चार चैन बनाएंगे एक दो तीन चार कि चार चैन बनाकर यहां इस साइड से क्रोशिय को डालेंगे इदर से और सिंगल क्रोशिय कर देंगे इस तरह से कि चैन वीश में आदेंगे किच अब हमने एक दो तीन थीन चैन बनाकर इसको टरन गरेंगे जो हमने चार की चैन बनाई हैं उसके अंदर से यह भांच बर डबल क्रोशिया बनाना है एक तो हमरा तीन की चैन का काउंट होगा चार ओर बनाएंगे टोटल 5 3 4 को कि पांच Natalie बनाने के बार तीन चैन डालेंगे यहां से हमने के रोड़ को डाल कर इसका परलब नाना है 3 रॉभ डॉश के बाद हमने डालने टोटल आट डालना है देखिए अब हमने क्या करने इसको इस साइड लाएंगे देखिए जो हमारा यहां पर यह वाला पॉइंट है इसकी अंदर हमने बनाना है अब हमारे पास देखिए यह कैप हमने हमने चोटी बनाई है तो इसके राउंड कम आई है देखिए हम जब बड़े साइड की बनाएंगे तो हमारे पास यह राउंड और बढ़ जाएंगे तो हम इसको एक राउंड और ऊपर बनाएंगे देखिए अब हमने क्या करना है जो हमारा ये वाला पॉइंट है, ये वाला, इसके अंदर पांच बार डबल करोशिया बनाना यहां से, करोशिय को डाल के रिखे, इस तरह से पकड़ लिए आप, यह सारे धागे हम इस तहां से दबा लेंगे, एक, दो, तीन, चार, और पांच, पांच डबल करोशिया बनाने के बाद, देखे, इसको हमने यहां भी अटैच करना होता है, जो हमारा फर्स्ट डबल करोशिया यहां भी, इसको इस तरह से करके सिंगल करोशियर से, टाइट करना है पूरा, ताकि यहां पर गैप नाओ, एक, चैन बनाएकर, इसको कट कर देंगे, इस तरह से, इस तरह से बन कर आगया, यह त्रेड को हम पीछे कर देते हैं, की फालतू के जो हमारे पास दागी है, इसको हम कट कर देंगे, बिल्कुल पास में से कट ना करें, इस तरह से, यह बन गई है, देखिए, कैप अगर आप चाहिए, अगर इसके अंदर बैलकुल लगाना चाहों, तो आप बैलकुल लगा सकते हैं, एक पीस इधर और एक पीस इधर, तो आप उसको इस तरह से फिर अटेच कर लें, देखिए, अगर आप को चोटा बड़ा भी करने में ऐसा आन हो जाएगा, अगर आपने यहां पर कोई टीच बटन लगाना तो वो लगा लें, जा इसकी आप यहां पर इस तरह से सिलाई भ पाल की जादा फरक नहीं होता, दो और तीन के बिल्कुल ठीक आएगी, देखिए इस तरह से जिनका मुकट भी कितना अच्छा बन गया है, बनाना भी ऐसान है, देखिए, और देखिए इस तरह से यह मुकट भी बहुत अच्छा बनकर रैडी हो गया है, मैचिंग, देखि अगर आपको यह हमारे लड़ू गुपाल जी की ड्रस पसंद आई, प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, और जीन लोगों नहीं अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेला इकन को जरूर नहीं वीडियो पर लोड होती है, उसकी नॉटिफिकेशन आपके पास जाए, थेंक यू